क्या आप जानते हैं कि जनवरी के बीच में जब भारत में या किसी यूरोपीय देश में कोरोना को लेकर कोई सोच भी नहीं रहा था, तब जर्मनी की राजधानी बर्लिन के अस्पताल ने कोरोना का टेस्ट बना लिया था। जब फरवरी में जर्मनी में पहला केस आया तो पूरे देश की कई लैब्स में टेस्ट किट्स का स्टॉक मौजूद था। जर्मनी की जनसंख्या आठ करोड़ के आसपास है और जर्मनी तीन लाख पचास हजार टेस्ट हर हफ्ते कर रहा है। कोई यूरोपीय देश इतने टेस्ट नहीं कर पा रहा। सबसे बड़ी बात यह है कि वहाँ ये टेस्ट सब मरीजों के लिए मुफ्त है। कोरोना के टेस्ट के लिए कई टैक्सी चलाई जा रही हैं, जहां स्वास्थ्यकर्मी प्रोटेक्टिव कपड़े पहने हुए पाँच छह दिन से बीमार लोगों के घर जाकर उन्हें चेक कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि जर्मनी पर इस वायरस का हमला कम था। चार अप्रैल तक देश में बानवे हजार लैब कंफर्म्ड केस थे। एक हजार दो सौ पिचानवे मृत्यु भी हुई हैं, लेकिन देखा जाए तो ये Italy, Spain, France, Britain, अमरीका, चीन और यहाँ तक कि साउथ कोरिया से भी कम मृत्यु दर है। वहाँ के मेडिकल स्टाफ को भी रेगुलर टेस्ट किया जा रहा है। प्लान तो ये है कि अप्रैल के अंत तक वहाँ एंटीबॉडी स्टडी शुरू हो जाएगी, जिसमें हर हफ्ते जर्मनी के एक लाख लोगों के रैंडम सैंपल लिए जाएंगे, ये देखने के लिए कि क्या इस वायरस के खिलाफ इम्यूनिटी डेवलप हो रही है। जर्मनी में भी 22 मार्च से 19 अप्रैल तक लॉकडाउन है। आपको याद होगा कि कुछ दिन पहले ही जब भारत में कोरोना वायरस के चलते लॉकडाउन की घोषणा हुई तो देश के अलग-अलग भागों से अपने राज्यों को पैदल लौटते लोगों की वीडियो सामने आने लगी। इस पर भी बहस चली कि संक्रमण के दौर में क्या इन लोगों के लिए सरकार की ओर से बेहतर व्यवस्था की जा सकती थी। सिंगापुर ने बताया है कि देश ने तकरीबन बीस हजार विदेशी मजदूरों के चौदह दिन के क्वारंटीन का इंतजाम किया है। मजदूरों की दो डॉर्मेट्रीज को अलग-थलग कर दिया गया है। एक में तेरह हजार वर्कर्स हैं और तिरसठ पॉजिटिव केस हैं, एक में अड़सठ सौ वर्कर्स हैं और अट्ठाईस केस। अब इन दोनों जगहों को पूरी तरह सील कर दिया गया है। सिंगापुर की सरकार का कहना है कि इन, इन डॉर्मेट्रीज में केस बढ़ रहे थे और क्वारंटीन करने से वर्कर्स भी सुरक्षित रहेंगे और बाकी जगह भी संक्रमण नहीं फैलेगा। सरकार ने कहा है कि सभी वर्कर्स को उनकी पूरी सैलरी मिलेगी और उनके एम्प्लॉयर्स हजार डॉलर प्रतिदिन सरकार से ले सकते हैं ताकि मजदूरों को उनकी तनख्वाह पहुंचाई जा सके। साथ ही इन्हें दिन का तीन वक्त का खाना, मास्क, हैंड सैनिटाइजर, थर्मामीटर भी दिया जाएगा। वहीं पर मेडिकल सपोर्ट भी उपलब्ध होगा। हालांकि सिंगापुर की वायरस को लेकर प्रोएक्टिव रिस्पांस की काफी तारीफ भी हुई, लेकिन वहां अब पॉजिटिव केस बढ़ रहे हैं और इसलिए मंगलवार को यानी सात अप्रैल से वहां पर एक महीने का लॉकडाउन शुरू हो रहा है। सिंगापुर में सत्तावन लाख लोग रहते हैं, जिनमें चौदह लाख विदेशी मजदूर भी शामिल हैं। दो लाख चौरासी हजार के करीब यहाँ कंस्ट्रक्शन मजदूर काम करते हैं और भारत, बांग्लादेश, श्रीलंका, थाईलैंड जैसे देशों से वहाँ काम करने जाते हैं। वहाँ छह अप्रैल तक तेरह सौ केस रिपोर्ट हुए हैं और छह लोगों की कोरोना से मौत हुई है। इससे पहले भी सिंगापुर सरकार ने पॉसिबल केसेस को जासूसों के जरिए ट्रैक किया था। चार फरवरी को सिंगापुर सरकार ने लोगों को बताया कि लोकल कम्युनिटी में कोरोना फैला है। सोलह मार्च को दो सौ तिरतालीस केस थे सिंगापुर में। पाँच हजार सात सौ ग्यारह लोगों को ट्रेस किया गया जो कोरोना पॉजिटिव केस के संपर्क में आए थे। हालांकि इस तरह की तैयारियों का वक्त बीत चुका है, लेकिन भविष्य के लिए भारत भी इस तरह की तैयारियां कर सकता है।